हलो वीवाल दिस ही सुनिल जांगर यूर फिजिक्स अरूगेटर वेलकम टू दा शैनल तो कैसे आप सब आई होप सभी अच्छों गड़ से पढ़ रहोंगे तो भाई सब बोड एक्जाम जो है वो बिल्कुल सिर्पर है और इस चैनल पे आप लोगों को सब कुछ कंटेंट दिया जा रहा है और पहले से भी अप्लोड है मैं चाहता हूँ यार आप लोगों के सतर में से सतर आए जो बच्छे स्टार्टिंग से पढ़े और एक सिंगल नंबर भी आप लोगों का ना घटे तो आप लोगों की हेल्प के लिए बहुत बढ़िया वीडियो में लेके आ आने वाले हैं मैं फिजिक्स बढ़ाता हूँ तो फिजिक्स का ही डिटेल एनलीसिस करने वाले यार क्या चीज हम इसमें मतलब इस वीडियो का जो मोटीव है वो कैसा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों की यह कॉमेंट्स आ रहे हैं कि सर क्या पेपर हाड आने वाला है तो और किस चैप्टर में से असर्शन रीजेन है किस चैप्टर में से केस्टडी है किस चैप्टर में से कितने कितने नंबर के एम सी क्यू है दो दो नंबर के कोशन है तिन दी नंबर कोशन है सब इस वीडियो में क्लियर होंगे तो यह वीडियो आप सब के लिए है तो इस वी भी फ्री ओफ कोश्ट आप लोग देख सकते हैं कई बर क्या होता है कि यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन नहीं आता है बट वहाँ पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाता है ठीक है तो भाई सब इसको जुरूर से जोइन कर लेना बहुत ही ज्यादा बहुत सारे बच्चे पूछते हैं किस चप्टर से चर्शन रीजन आएगा किस चप्टर से के स्टड़ी आएगा या फिर यह कोशन है कि सी बीएस ने कौन से चप्टर से दिया होगा मतलब बच्चों अभी तक यह संबल पर देखा ही नहीं ठीक है ऐसे बच्चे बहुत है जिन्होंने सेंप्टर पर नहीं देखा और इसका मतलब यह नहीं आए कि भाकियों ने देख बाकियों देख लिए अब अच्छे ऐसे जिन्होंने संपल पर को अच्छे से अनिलाइज नहीं किया है अशर्षन रीजन किस चप्टर से आए के स्टेडी किस चप्टर से चप्टर वाइस मार्ट डिस्ट्रीबूशन आज समझने वाले और डिफिकल्टी लेवल क्या रहेगा इस वीडियो में हम वाले हैं वैसा ठीक है दो यह जो है न यह यह सी बीएसी ने स्टार्टिंग में एक डिस्ट्रीबूशन जो है भाई दिया था मार्क्स का और चप्टर के ग्रूप बनाए हुए थे ठीक है और फिजिक्स में चप्टर के ग्रूप के हिसाब से ही मोशली सारी चीजे हम चप्टर जो 18 नंबर के और ग्यारा से 13 जो हैं वो 12 नंबर के जो फोटिन और अपका साथ नंबर का ठीक है तो यह एक जो यह शुघ कि ऐए को चेप्टर का है है ना मतलत को पहला दूसरा घ्यूपरर यह गूरूप नमबर का रहा है यह 14 जो है वो 7 नमबर का रहा है क्या भाई CBSC ने सैंपल पेपर के अंदर यह चीज फोलो करी है क्या इसी तरीके से बिल्कुल हूब हूँ एसे ही ग्रूप में आया है मार्क्स डिस्टिबूशन किसी चप्टर का कम जादा तो नहीं हुआ वो एक बार देख ले तो चप्टर वाईस डिस्टिबूशन भी हम देख लेंगे ठीक है चलो अच्छा पेपर हमारा कितने नंबर का यार सत्तर नंबर का आने वाला है कितने नंबर का आने वाला सत्तर नंबर का आने वाला ही सबको पता है टोटल कोशन कितने होंगे 33 ठीक है इनके अंदर देखो 23-33 करने अंदर चोईस होगी ठीक है तो इंट्रलल होगी बीच में कुछ घूच कोशिंश के अंदर जो पांच नंबर वालये उनके अंदर में आने वाले हैं कितने section आने वाले हैं तो भाई A section, B section, C section and D section और E section तो कितने हुए 1, 2, 3, 4, 5 तो 5 section होंगे आपके Classical Physics के जो paper आने वाले उसके अंदर पहला जो section है उसके अंदर आने वाले हैं वही एक-एक नमबर के question कितने 16 एक-एक नमबर के 16 question, B section के अंदर दो दो नमबर के question आएंगे, 5 आएंगे, C section के अंदर 3-3 number के question आएंगे, कितने आएंगे, 7 question आएंगे, D के अंदर यार, 2 question आएंगे और वह 4-4 number के होंगे, मतलब total 8 number का D section होने वाला है, ठीके, और इसमें ना case study होंगे, मैं आगे बताऊगा, और last जो आए, वह है 5-5 number के question आएंगे, कितने हैं, 3 आने वाले हैं, ठीके, भाई समझ लो, A section में 1-1 number question, B section में 2-2 number के, C में 3-3 number के, और D में 4 number के आएंगे, है ये 1-1 number के ही question है, क्योंकि case study है, उनके 4-4 question पूछे होंगे, ठीके, तो एक तरीके से आप एक-एक number बोल सकते हैं, बट case study दो आ रहे हैं, तो वह चार-चार number के आ रहे हैं, last जो है, वह 5-5 number का section है, मतलब 5-5 वाले question आएंगे, उसके अंदर, 5-5 marks वाले question आएंगे, और कितने आएंगे, तीन आएंगे, ठीके, ठीके बटा, ये एक चप्टर, मतलब किस chapter से किस section में क्या-क्या आया हो है, भाई साब, ये आप लोगों के लिए मैनत करी गए, और ये इदर-दर से copy नहीं किया गया है, बाकी, जो YouTube, sorry, जो बाकी भाई दिदी होते हैं, जो copy कर लेते हैं, भाई, मैनत लगी है, ये देखो, यहाँ पर ये पूरी, जो PDF में आप लोगों को भेज दूँगा, इसमें पूरे का पूरा जो है, इसके उपर, ये पूरा देखो, ये ये कौन से chapter से कौन सा आ रहा है, ये सब मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ये देखो याद, तो ये यहाँ पर भी distribution मैंने बनाया हुआ है, ठीक है, तो भाई साब ये जो है, ये आप लोगों को मैं टेलिग्राम पर अपडेट कर दूँगा, ये वली फाईल कर किया स्टाइम बाउन्डेशन के अंदर तुम उतने कोशन करते हो या नहीं करते हो तो आप लोगों की हिल्प के लिए आपके सर ने सैंपल पेपर भी निकाला हुआ है भाई साब आप लोग देख सकते हैं सैंपल पेपर क्लास्ट्रल्स फिजिक्स के लिए है ये बोर्ड एक्जाम 2024 के लिए इसमें 16 सैंपल पेपर है बिटा कितने है 15 प्लस एक मतलब 16 यह एक क्या है जो सैंपल पेपर है बागी जो बच्चे में वह न्यूंट है थी कि मतलब सब कुछ इस एक सैंपल पेपर बुक के अंदर कवर हो रहा है 2024 बोर्ड के लिए और आपके सर की बुक है यार सैंपल पेपर बुक तो बड़िया बुक आप लोगों के लिए बनाई गई है अगर आप चाहतो यार सतर में से सतर स्कोर करना तो लास्ट टाइम पर आपको सैंपल पेपर लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है तो इसका लिं अगरुशनपें से आ जैसे मानलों किया में फॉर्स्ट प्कड़ता हो तो first चाहब्टर में section A में आया मनले एक नंबर को को फिर अटसे नमबर को को कोशन है फिर 6 नमबर को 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 बार यह आया वह पांचने इसारीकह से चौथा चप्ट्टर वीं तो कोशन आएבה पिर आगे ऐसे टिक मांग जो लगे हैं वह नंबर उसके शो कर रहे हैं ठीक है सेक्शन वाइज मैंने तुम्हें बता दिया अब यहां पर देखो यार अशर्शन रिजन कौन कौन से चप्टर से है इस सैंपल वेपर में आए हुए नाइंत में और थर्टींत में पोटींत मे और थर्ड में इस सैंपल वेपर में से देखो यार इन चार चप्टर के अंदर से अशर्शन रिजन आया है लेकिन मैं बार बार बोल रहा हूं कि जरूरी नहीं है सीबीसी इन में से ही अशर्शन रिजन देगा जरूरी नहीं है ठीक है यह बड़ा डाउट मैंने क्लियर कर हुआ नहीं उन्होंने marks distribution बता दिया है वो किसी चप्टर से भी दे सकते हैं ठीक है similarly case study यार 9th chapter से आया हुआ और 14th chapter से आया हुआ है 9th से आया हुआ और 14 से आया हुआ ठीक है बाकी मेरे कहल से सब कुछ marks distribution आप लोगों को समझ में आ रहा होगा है एक बर calculate करते हैं chapter wise ना हर एक को देखते हैं देखो इसमें एक नंबर का पोशन है तो इसको हम बोलेंगे कि यह पहला चप्टर एक नंबर का ठीक है अरे वाँ मतलब यह क्या होगा है एक नंबर यह रहा है तीन यह रहे चार और पांच पांच और तीन आठ और एक नो ठीक है यह कितन सोरी 6 कितने होगे 16 ठीक है नो रेक दस होगे और साथ में 6 तो सोलों पहले तीन चप्टर कितने नंबर गया 16 नंबर के तो देखो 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 एक नंबर करूंगा ग्रूप में 16 नंबर का अब भाई सब यहां पे जो सीबी एस ने स्टैंपल पर देया ना उसमें यह आप जाए ऐसे डिस्टिबूशन भी हो सकता है तो मैं बार बार बहुत हमया क्या करना है चाप्टर वाइज नहीं जाना है यह यह को बांजिंब बाका देंसे तो दो और 35 अलाए तो उर दो चार नहीं एक है एक नवब्र की यह है तो इसमें और कोई नहीं है तो यह चार हो गए ठीक rabbits साथ वाँ तो जरूरी नहीं है कि बोड एक्दाम में भी यह चप्टर पांच नंबर कहीं आएगा यह दो नंबर गाएगा यह चार नंबर गाएगा भाइसा भी कम जादा हो सकते हैं तो मैं ग्रूप वाइस distribution के हिसाब से study करनी है ठीक है तो ऐसे ही बाकियों को भी आप लोग जोड लीजिए तो आठमा जो है भाईसाब वो आ रहा है चार नंबर का ठीक है नोमा चप्टर में एक थोड़ा सा confusion है बच्चों के माइंड में दोख यह एक नंबर का है यह दो दो के है तो चार और एक पा यहां से करो मतलब यह तो यह चैप्टर जीरो नंबर का है सीबीएसी के इस सेंपल पर में या फिर आप उसको पांच नंबर का काउंट कर सकते हैं अगर आप यहां से पांच नंबर का करना होगा ठीक है ओवर जो देख देख रहे हो तो टोटल जो आ रहा है वह भाई अठ यह ठीक है ऐसे यहां सबको आफस्व कर सकते हो यह एक नमबर यह दो नमबर का घया हुआ थीक है नेक्स्ट आपका ऑला तो नमबर का ही तो यह पांच हो गए और ऑ लास्ट वाला future नहीं ब्लोगों से च्छार तो यह हो गए तो यह देखो chapter 20 आप लोग सकते हो पहला चप्तर एक नंबर का दूसरा प्बंबर का तीषर शे नंबर जोओने चल्टनबर का फॉरटीन यहां से कर रहे हो तो यह पर ही फोकस करेंगे हम यह नहीं सोचेंगे कि यार वेव अप्टिक्स में सो जीरो नंबर का आ सकता है मलब वेव अप्टिक्स को नहीं करेंगे तो कोई फरक नहीं पढ़ेगा रहें नहीं सी यहां पर कुछ भी जोल कर सकता है वो अठारा को कुछ भी कर सकता है वो क्या पता साथ नंबर का यहां से दे दे साथ नंबर का यहां से दे दे ऐसे भी तो कर सकता है उसको अठारा नंबर का देना तो मेरे खाल से बात क्लियर है सभी को कि किस तरीके से यह distribution है आपको सिरफ group wise या फिर मैं बोले unit wise ही देखना है यह chemistry नहीं है कि हां यारे हर एक चेप्टर के बता रहे हैं तो मैं यह चार नंबर के ती नंबर के दो नंबर का नहीं ऐसा नहीं ठीक है और नहीं फिक्स्टेक यहीं से आएगा के स्टेडी यहीं से आएगा ठीक है बटा चलो तो यह है distribution अब मैं जो actual में मैंने जो चीज देखी है यार इस पेपर के अंदर कि क्या यह पेपर यह मुश्किल है क्या CBSC पेपर ज्यादा मुश्किल देगा सबसे पहली बात कुछ पॉइंट्स में आप लोगों बता देता हूं यार CBSC बोर्ड का जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा आता है हर बार अच्छा आता है और खासकर फिजिक्स में यह होता है कि जो पेपर है उसका अगर डिफिकल्टी लेवल अगर आ भी जाता है मतलब अगर easy to difficult आ गया मतलब easy आरे चलन दे चलन दे ऐसे वाले होती तो डरने की जूरतनी है दूसरी बात कि जो मैंने हम पर study करी है तो पेपर आपका easy to moderate जा रहा है ठीक है easy to moderate मतलब average सा पेपर है ना ज्यादा आसान है ना ज्यादा मुश्किल है बीच सी का पेपर है ठीक है बटा बड़ इसका मतलब यह नहीं है कि तुम्हें यह पढ़ना भाई सर ने बोला था बीच सी का पेपर आएगा ठीक ठाक सा पेपर आएगा तो इसलिए छोड़ को देते हैं भाई पढ़ना फिर भी है क्योंकि हमें भाई सब्सक् razor की त्यारी करनी है बिल्कुल मुश्किल की अटक की त्यारी करनी है इजी आ जाए मोडरेट आ जाए क्या ही फरक पड़ेगा जब हमने हार्ड की त्यारी कर लिए ठीक है बटा तो यह है आप लोगों का जो सीबी ऐसी ने सैंपल विपर दिया था उसका डिटेल्ड एनलिसिस इसको मैं टेलेग्राम पर डाल दूँगा ठीक है आप लोग एक बा पड़ाता हो तो फिजिक्स के ओपर ही फोकस करेंगे तो टेलेग्राम चैनल इसको जॉइन जरूर कर लेना साथ में आप लोगों को मैंने बुक बता दिया कि कौन सी बुक आप लोगों को क्लास्टोल फिजिक्स के सैंपल पर में यूज करें हैं सस्ती सी बुक है 230-40 कुछ की है मेरे ख्याल से देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं ओके चलिए इसे के साथ इस वीडियो को करते हैं समाप्त मिलते हैं जल्दी से नए शेशन में सब वाइड टेक केर जैहिंद बंदेमाक्ति रहों